जैश्री कुष्णा वच्चों कैसे हैं आप? उमीद है आप अच्छे होंगे आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक मज़ेदार कहानी वो भी तीन मचलियों की तो शुरू करें एक बार की बात है एक तालाब में तीन मचलिया रहती थी और वो तीनों ही बहुत ही अच्छी मित्र थी जिन में से एक का नाम अनागत विधाता दूसरी का नाम प्रतिन नमती और तीसरी का नाम यति भविश्यती था जिसमें से अनागत विधाता जो हमेशा सही तरीके से तुरंत निर्णा लेकर के समझदारी से काम करती थी लेकिन प्रत्युन्मती उस सिच्वेशन से या परिष्टी से निकलने के लिए किसी भी मुश्री परिष्टी से निकलने के लिए वो भी एक नए सुझाओं के साथ या नए ने तरीकों के साथ खुद को बचा लेती थी लेकिन यति भविश्यती जो हमेशा अपनी किस्मत के भरों से बैठी रहती थी तो एक बार की बात है यति भविश्यती अनागत विधाता ने एक बार अपने तालाब के किनारे बैठे दो मचवारों की बाते सुनी उन मचवारों में से एक ने कहा कि देखो भाई इस तालाब में कितना पानी है इसमें अवश ही बहुत सारी मचलिया होंगी हम अगले दिन अपना जाल लेकर आएंगे और इस तालाब के सारी मश्लियां पकड़ देंगे जैसे ही अनागत विधाता ने ये बात सुनी वो बहुत डर गई और वो तुरंथ ही प्रतिनमती और यति भविश्यती के पास आकर बोली कि हमी ये तालाब आज ही छोड़ देना चाहिए क्योंकि मचवारे कह कर गए हैं तो हो सकता है कि वो कल अवश्य आएं इतना सुनने के बाद रतिनमती ने कहा अगर वो आते हैं तो हम कुछ नया कुछ नया तरीका ढूंड लेंगे उनसे बचने के लिए लेकिन यति भविश्यती ने साफ मना कर दिया कि वो इस तालाब को छोड़ कर कही नहीं जाएगी उसने कहा जो हमारी किस्मत में होगा वो देखा जाएगा इतना कहकर के प्रतिनमती और यति भविश्यती वहां से चले गए और अनागत विधाता ने क्या किया वो जैसा कि मच्वारों की बात सुन चुकी थी और डरी हुई थी वो सोच से सोच से उस तालाब से उसी वक्त ही दूसरे तालाब की ओर चल पड़ी जैसा कि मच्छवारों ने कहा था अगले दिन आने के लिए अगले दिन वो आएं भी और अपना जाल ले करके आएं और सारी मच्छियों को उन्होंने पकड़ डिया जिसमें प्रत्युन्य मति और यति भविश्यते भी पकड़ी गए और पकड़े जाने पर अब क्या हुआ यह कि प्रत्युन्य मति ने जब देखा कि वो बहुत मुसीबत में हैं अब इन मच्छवारों के हाथों मारी जा सकती है तो उसने तुरंत ही एक नई तरकीप सोची और मरने का नाटक किया तो जब मच्छवारे ने देखा कि जाल में उसने एक मरियू मच्छी भी पकड़ी है तो उसने प्रत्युन्य मति को उठा कर जाल से पानी में फेग दिया और प्रत्युन्य मति अपनी नई तर्कीप से अपनी जान बचा चुकी थी अब पारी थी यतिभविश्यती की जो क किस्मत के ही भरों से बैठी रह गई और तड़त तड़कर मच्वारे के जाल में मारी गई तो यह कहानी हमारी यहीं पर खत्म होती है इस कहाने से हमको यह सिच्छा मिलती है कि हमको हमेशा निरन तर काम करते रहना चाहिए अगर हमारे पास कोई मुसीबत आती है तो हमको निर जास्री गुष्मा